सब्सक्राइब करें इस चैनल को और बगल में दिये हुए गंटे को जरूर दबाएं जिससे आपको सारी लेटेस वीडियो मिलती रहे सबसे पहले देखने को नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग टेकें सोशल चैनल में आपका स्वालत है दोस्तों इस बिस्वे मैं वीडियो काफि पहले बनाना चारा था लेकिन अब मैं बना रहा हूँ आज मैं आपको बता रहा हूँ हॉम टॉम के H5 फॉन में जो माइक लगता है जो इयर पीस लगता है वो कहां लगता है और कैसे लगाना है ये सारी चीज़े मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ देखी मेरा वीडियो सुरू से लेकिन लास्ट तर दोस्तों आपने पिसली वीडियो में देखा मैंने वहाँ अन्बॉक्सिंग किया था हॉम टॉम S5 का उसमें कहीं भी 3.5 mm का जैक नहीं दिया था यारी जो इयर पीस का या माइक लगाने का जो जैक होता है 3.5 mm का वो कहीं भी नहीं था आपको बॉक्स में से मैंने दिखाई थी कि दो वायर मिली थी इतनी चोटी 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 दो वायर मिली थी तो एक वायर काम आती है डेटा ट्रांसपर करने के लिए यानि आप एक अपने C-type जो केवल है जो charging केवल है एक वहाँ पिन लगा के और दूसरे को अपने laptop या computer में लगा सकते हैं एक दूसरी पिन और दी थी जिसमें आप C-type केवल को अपने charging point में लगा सकते हैं फॉन के और एक गोल सा charging point और था जैसे Nokia का phone चार्ज करने के लिए जो charger पहले वाला आता था पुराना वाला आप उसमें गोल वाला charger point डाल के भी उसे चार्ज कर सकते हैं लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि इसमें जो 3.5M का माइक लगता है यानि earpiece लगाने का system है वो कहां पर है और है तो company ने साथ में वो device जो नहीं दी तो यह चीर थी और मैं उस phone को दोबारा लेने गया जहां से मैं लेके आया था और मेरे सहर में वो phone मुझे कहीं भी नहीं मिला वो phone कहीं भी नहीं मिला नहीं तो मैं यहां पर आपको demo करके दिखाता सारी चीज़ दिखाता मैंने एक दो दिन से लगाता उसे डोणा लेकिन वो नहीं मिला जहां जहां था हमारे सहर में जिस distributor के पास आया था सभी के पास से वो product वापस चले गए है तो वो चीज मुझे मिली नहीं लेकिन मैं आपको बताता हूं उसमें क्या था दोस्तों जो charging point था एक ही पूरे mobile में एक ही point निकला हुआ है जो charging point है C type cable से वो charge होता है तो आपको अगर earpiece लगाना है earpiece लगाना है 3.5 mm का यानि गोल वाला pin वाला mic लगाना है तो आपको अलग से connector खरीदना पड़ेगा इतना वाला connector आएगा जिसमें एक तरफ C type cable होगी जो आपकी charging pin में लग जाएगी जो mobile charge करता है उसमें लग जाएगी एक तरफ दूसरी तरफ गोल सा 3.5 mm का jack होगा जिसमें आप अपन इयर पीस को लगा सकते हैं और उससे आप गाने सुन सकते हैं सारी चीज़े सुन सकते हैं अगर दोस्तों आप ये वाली cable लेना चाहते हैं तो नीचे description में मैंने link दे दिया है आप वहाँ से online मंगा सकते हैं किसी भी गाव दिहात कहीं भी रह रहे हों आप इस चीज़ को मंगा सकते हैं नीचे description में link है आप जाके उस पर क्लिक कीजिए और वहाँ से आप purchase कर सकते है आपको special discount मिल जाएगा तो सबसे पहले में बता दू कि पता नहीं company में इस तरह का product क्यों बनाया या बनाया भी तो साथ में वो charging cable यानि 3.5 एरुम का अलग से jack भी दे देती तो भी ठीक था लेकिन वो चीज नहीं है ना ही कोई information है website पे ना ही कोई चीज है जिससे ये चीज तो दोस्तों अगर आपको आपने phone ले लिया है और आपको connect करना है अपना mic या earpiece तो आप 3.5 mm का double jack वाला ले ले एक तरफ c type cable का हो या चक्टे pin वाला एक तरफ होना चाहिए pointer जो आपके charging pin में लग जाए और दूसरे तरफ goal वाला 3.5 mm का jack होना चाहिए जिसमें आप अप आपना mic या earpiece का knob लगा से और आपसे गाने सुन सकते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं और दोस्तों मैं सबसे बड़ी बात बता दूब की जो home time के जितनी phone आयते सभी में कुछ different तरह के features थे जैसे एक phone मैंने आपको दिखाया था उसमें camera जो back camera था वो ठीक था लेकिन जो front camera थ जहां आप मुटे से swipe करते हैं नीचे की तरफ camera था तो ये भी एक different चीर थी और H5 और एक और जो इसका version है कैई सारे version है उसमें आपको 3.57 का jack ही नहीं दिया है जो आप अलग से लेके खरीद के लगाना पड़ेगा सबसे बड़ी बात में बतातू कि इस तरह की jack होते हैं व ये flip card Amazon पे और वहां से आप online मंगा लिजे कि मुझे नहीं लगता कि market में ये वाले jack इतनी आसानी से चोटी जगाओ पर चोटे डिस्टिक में या चोटे गवहों सहरों में ये मिल पाए तो आप online भी मंगा सकते हैं online देख लिजे और मंगा लिजे तो इस तरह से आप connect कर सक जिए जिससे इस तरह की और भी सारी latest वीडियो आपको देखने को मिले कि सबसे पहले तो दोस्तों मैं इस वीजे पर वीडियो mobile के साथ ही मनाना चाहरा था करके भी दिखाता सारी चीजे करता लेकिन वो mobile मुझे नहीं मिला market में तो ये चीज है मेरी location पे नहीं मिला मैंने आपको ये चीजे बता दी कि कैसे करना है अब आप वो cable खरेट लीजिए आलग से टैंक के दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में